तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए वीडियो में और इस नए सेशन में, क्योंकि आपका यहाँ पर क्लास नाइन्थ का पहला लेसन हम शुरू करने जा रहे हैं जो कि है हमारे आसपास के पदार्थ। इंग्लिश में कहते हैं मैटर इन our surrounding. तो चलिए देखते हैं और समझते हैं पदार्थ क्या है। तो देखिए, हमारे आसपास में बहुत सारी वस्तुएं दिखाई देती हैं, किसी की आकार और आकृति और बनावट अलग अलग होती है, ठीक है ना। डिफरेंट डिफरेंट हम लोग आकार आकृति और बनावट के बहुत सारे वस्तुएं देखते हैं, वो कुछ ना कुछ चीज़ों से मिलकर बनी होती हैं। वैज्ञानिकों ने उस चीज़ का नाम पदार्थ रख दिया। अब बात करते हैं कि पदार्थ क्या है, ठीक है ना। तो पदार्थ हम उसे कहते हैं जिसका अपना खुद का वजन होता है, जो कुछ स्थान घेरता है, जो रुकावट पैदा करता है, पदार्थ कहलाता है, ठीक है। फिर से आप सुन लीजिए ध्यान से, पदार्थ क्या है। तो हर वो चीज जिसका अपना खुद का भार होता है, भार बोले तो वजन होता है, और जो कुछ स्थान घेरता है यानी जिसमें आयतन होती है, ठीक है ना, और जो रुकावट पैदा करते हैं यानी जहां चला जाए वहां रुकावट पैदा कर दे, यानी दूसरे पदार्थ आने से ये बीच में अगर लगा दो तो वो उसके लिए रुकावट बन जाए, पदार्थ कहलाता है, ठीक है। अब बात करते हैं, जब यहां क्लियर हो गई पदार्थ क्या है, तो बात करते हैं कि पदार्थ का भौतिक स्वरूप क्या है, यानी उसका नेचर क्या है, उसका फिजिकल नेचर क्या है, ठीक है ना। तो फिजिकल नेचर ऑफ मैटर, ठीक है ना। तो हम लोग समझेंगे कि पदार्थ जो होते हैं ना, पदार्थ, ठीक है ना, पदार्थ कणों से मिलकर बने होते हैं और ये कण इतने छोटे होते हैं कि हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते हैं। क्या इस उत्तर से आपके सामने वाला व्यक्ति बिल्कुल संतुष्ट हो जाएगा? जी नहीं। आपको बताना होगा, आपको समझाना होगा, और इतना ही नहीं, आपको प्रैक्टिकल के माध्यम से समझाना होगा कि पदार्थ के कण कितने छोटे होते हैं, यानी इतने छोटे होते हैं कि हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते हैं। सिर्फ इतना कह देने से नहीं, बल्कि उसे बताना ही होगा और उसके लिए आपको कोई ना कोई प्रैक्टिकल दिखाना होगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग समझते हैं। यहाँ पर हमने जो नेचर लिखा है कि पदार्थ पदार्थ जो है ना वो कणों से मिलकर बना होता है और पदार्थ के कण बहुत छोटे होते हैं। इस बात को साबित करने के लिए आप क्या करेंगे कि एक कांच का ग्लास लेंगे, ठीक है। क्या करेंगे आप, एक कांच का ग्लास लेंगे। देखिए यहाँ पर एक कांच का ग्लास लेंगे। इस कांच के ग्लास में आप वही पानी को भर देंगे जिस पानी को आप पीते हैं। पानी बोले तो वाटर, ठीक है। अब जब इस ग्लास के अंदर पानी को भर देंगे तो क्या करेंगे कि आप लाल रंग या नीला रंग या जो भी आपका कल आपके पास कलर की व्यवस्था होगी उस रंग को ले लेंगे और उस रंग के एक बूंदे इस पानी के अंदर मिला देंगे, ठीक है। पानी के अंदर मिला देंगे और मिलाने के बाद थोड़ा सा उसको मिला दीजिए, मिल जाएगा। अब ये पानी बन जाएगा रंगीन, ठीक है ना, ये कलरफुल बन जाएगा।
ठीक है ना, कलरफुल बन जाएगा, यानी ये पानी जो है ना ये बिल्कुल कलरफुल बन जाएगा, ठीक है। अब क्या है कि मान लीजिए कि पानी के अंदर आपने क्या किया, कोई रंग को मिलाया, पानी बिल्कुल कलरफुल हो गया। अब क्या करेंगे कि अब आप एक बहुत बड़ा और ग्लास लेंगे और उसमें पहले से आप वही पानी को रखेंगे जो पानी का कोई रंग नहीं हो, बिल्कुल सादा हो, ठीक है ना। फिर इस ग्लास में रखे रंगीन पानी को फिर इसमें मिलाएंगे, ठीक है। सेकंड स्टेज में जब आप मिलाएंगे तो पानी का जो रंग था, जो ये कलरफुल जो पानी था, इसकी अपेक्षा इसमें रंग में थोड़ा सा फर्क दिखेगा। ध्यान दीजिएगा, जो पहला ये जो है ग्लास, इस ग्लास में जो मान लीजिए सपोज आपने लाल ही रंग मिला दिया, तो जो लाल रंग से ये जल जो दिखाई दे रहा है, जो वाटर दिखाई दे रहा है बिल्कुल कलरफुल। अब ये जो सेकंड स्टेज में जब आप दूसरी ग्लास में जब आप डालेंगे तो थोड़ा सा फीका हो जाएगा रंग, थोड़ा सा थोड़ा सा फर्क पड़ेगा, ठीक है ना। अब उसके बाद से ये क्या हो जाएगा कि थोड़ा सा फीका होने के बाद जब आप इसको तीसरे ग्लास में मिलाएंगे, उसमें भी पानी रखा हुआ रहेगा बिल्कुल सादा, और जब आप इसको तीसरे ग्लास में मिलाएंगे तो होगा ये कि थोड़ा सा और फीका पड़ेगा। इस तरीके से चार पांच स्टेप माने चार पांच स्टेप करने के बाद, ठीक है ना, आपको एक ऐसा समय आएगा कि ऐसे बदलते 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 चार पांच स्टेप जाएंगे, पानी का रंग बिल्कुल सादा दिखेगा, माने लगेगा ही नहीं कि इसमें कोई रंग है जो मिला हुआ है, ठीक है। अब सामने वालों से पूछिए, बस एक सवाल पूछिए कि बताइए जो मैंने लाल रंग मिलाया था, इससे पहले कि तीन चार स्टेज पहले चले जाओ तो रंग जो दिख रहा था, अब ये चार पांच स्टेज बाद जाने के बाद हम देख रहे हैं कि इस ग्लास के अंदर बिल्कुल सादा पानी दिख रहा है, जबकि इसमें लाल रंग के कण मौजूद है। वो लाल रंग के कण तुम्हें दिखाई दे रहा है? अगला आदमी बिल्कुल कहेगा कि नहीं दिखाई दे रहा है। बस वहीं पर तो साबित कर देना है और कह देना है कि बिल्कुल जब नहीं दिखाई दे रहा है तो सोच लो कि लाल रंग के कण इस पानी में मौजूद है और वो दिखाई नहीं दे रहा है। इसका मतलब कि पदार्थ के कण इतने छोटे होते हैं कि हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते हैं। यस नो, समझ में आ गई बात, क्लियर, ठीक है ना। तो यहां हम लोगों ने क्या समझा, फिजिकल नेचर ऑफ मैटर। अब हम लोगों का अगला जो टॉपिक है वो है पदार्थ के कणों के अभिलाक्षणिक गुण, यानी characteristics of particles of matter. देखिए जिस तरीके से इंसानों का कैरेक्टर होता है ना, उस तरीके से पदार्थ के कणों का भी कुछ कैरेक्टर होता है, वो भी कुछ अलग, माने मान लेते हैं अलग अलग पदार्थों का अलग अलग कैरेक्टर होता है। माने पदार्थों के कणों का जब अलग कैरेक्टर होगा तो सीधी सी बात है अलग अलग पदार्थ की अलग अलग वस्तुएं बनेंगी, ठीक है ना। तो कुल मिला जुला कर मैं ये कहना चाहता हूं कि जब इंसानों का अलग अलग इंसानों का अलग अलग कैरेक्टर होता है तो पदार्थ के कणों का भी जो है ना अलग अलग कैरेक्टर देखने को मिलता है। अब यहाँ पर देखेंगे जो पदार्थ के कण का जो कैरेक्टर होता है मुख्य रूप से जो लगभग सभी कणों के अंदर पाया जाता है, वो चीज़ें आप देख लीजिए। पहला ये है कि पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है, ये पहला कैरेक्टर है। यानी जो पदार्थ कणों से मिलकर बने होते हैं उन्हीं कणों के बीच भी रिक्त स्थान होता है। जो कण से पदार्थ बने होते हैं ना, उस कणों के अंदर भी रिक्त स्थान पाया जाता है। दूसरी बात, ठीक है ना, दूसरी बात यह है कि पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं, ठीक है। और तीसरी बात बोला है कि पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित भी करते हैं। ये तीन कैरेक्टर है जो मुख्य रूप से लगभग सभी पदार्थ के कणों में पाए जाते हैं। अब ये तीनों को साबित कैसे करेंगे तो मैं बता रहा हूं। पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है, ये बात साबित करने के लिए फिर आप एक गिलास लेंगे, उस गिलास के अंदर उस गिलास के अंदर बिल्कुल सादा पानी को भर देंगे। सादा पानी को भरने के बाद फिर क्या करेंगे, आप रंग जो है ना, रंग कोई भी रंग लेकर के थोड़ा सा एक बूंद गिरा दीजिए। आप देखेंगे, चिन्हित कर लीजिएगा, यहां पर जब आप चिन्हित करेंगे ना, जितना लेवल पर पानी के अंदर, ठीक है ना, जिस रंग के बूंदों को गिराएंगे ना, थोड़ा सा भी, मान लीजिए कि अगर आप थोड़ा माने जैसे एक दो ड्रॉप गिरा दीजिए तो थोड़ा सा तो इसका लेवल ऊपर जाना चाहिए, बिल्कुल नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि पहले से मौजूद जो पानी है, जो जल है, जिसको इंग्लिश में वाटर कहते हैं, वो कहीं ना कहीं से उसमें जो कण है उसमें रिक्त स्थान है, जो लाल रंग के कणों को भी क्या कर रहा है, अपने में ऑब्जर्व कर ले रहा है। इसलिए इसका लेवल थोड़ा सा ऊंचा नहीं बढ़ेगा, जबकि वो एक दूसरे से क्या हो जाएगा, मिल करके, और फिर उतना ही लेवल पर दिखेगा। इससे साबित हो जाएगा कि पदार्थ के कणों के बीच सच में रिक्त स्थान होता है। दूसरा ये चीज कि पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं, इस बात को साबित करने के लिए फिर क्या करेंगे कि एक ग्लास लेंगे और ग्लास लेने के बाद इसमें सादा पानी को भर देंगे। सादा पानी को भरने के बाद आप क्या करेंगे कि इसमें फिर कोई रंग मिलाएंगे। मिलाने के बाद क्या होगा, कुछ देर बाद देखेंगे बिना मिलाए, ठीक है ना, यहां पर तो तेजी था, थोड़ा सा पार्टनर को दिखाना था प्रैक्टिकल, तो हम लोग तेजी से मिला दिए, बट यहां पर आप मिलाएंगे नहीं, बस रंग की बूंदें गिराने के बाद थोड़े देर इंतजार करेंगे, ये खुद ब खुद मिल करके पानी पूरा कलरफुल हो जाएगा। इससे पता चलेगा और सामने वालों को बता सकेंगे कि पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं। क्लियर? अब चलिए यहां पर है अगला, पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। यह बात साबित करने के लिए कैसे करेंगे, तो आपके घर में नलका होगा, ठीक है, नलके को खोल दीजिए, फिर उसके बाद से आप उंगली लगाइए, देखिएगा जो पानी की, जो उसमें से पानी निकलता है, जो जल बहता है, ठीक है ना, उसकी धारा के बीच जब आप उंगली को लगाएंगे ना, तो गिरने वाला जो पानी होगा इधर और इधर से, ये फिर आकर नीचे नीचे वाला स्तर फिर मिल करके और फिर एक साथ धारा में गिरेगा। इससे साबित हो जाएगा कि पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो यहां तक ले लीजिए स्क्रीनशॉट, फिर हम लोग देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक।
तो अब हम नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे और वो हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, पदार्थ की अवस्थाएं, स्टेटofmatter। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। पदार्थ की अवस्थाएं मुख्य रूप से तीन तरह के होते हैं। पहला कि ठोस, दूसरा द्रव और तीसरा गैस। ठीक है, ठोस को इंग्लिश में कहते हैं सॉलिड, द्रव को इंग्लिश में कहते हैं लिक्विड और गैस को इंग्लिश में कहते हैं गैस। क्लियर। अब हम बात करते हैं कि जो पदार्थ की तीन अवस्थाएं हैं, ठोस, द्रव, गैस। ठीक है, तो हम किस बेस पर डिसाइड करेंगे कि यह ठोस है और किस बेस पर डिसाइड करेंगे कि यह द्रव है और किस बेस पर डिसाइड करेंगे कि यह एक गैस है। तो मैं बता रहा हूं, कोई भी पदार्थ उठा लीजिए, उठाने के बाद उसको दबाने की कोशिश कीजिए, अगर नहीं दबता है ना तो समझिए कि वो ठोस है। लेकिन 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 अगर द्रव की बात करें तो जो चीज़ें तरल अवस्था में पाए, ठीक है ना, जैसे जल, पानी की बात करें, ठीक है ना, किरोसिन तेल की बात करें, डीजल की बात करें, ये क्या है, ये द्रव अवस्था में है। ठीक है ना, जिसमें हाथ घुमाने के बाद आपका हाथ बढ़िया से घूम जाए, वो क्या है, द्रव है। लेकिन हाँ, लेकिन द्रव की बात अगर करें तो भले ही हाथ घूम रहा है, लेकिन थोड़ा सा हाथ के साथ जो जल भी घूम रहा है, ये मालूम पड़ रहा है कि हम जल में हाथ घुमा रहे हैं। बट आप सोचिए कि गैस की पता लगाना है तो इस वातावरण में, ठीक है ना, अपने हाथ को इधर उधर घुमाइए, मैं अभी घुमा रहा हूं, मुझे कहीं से भी रुकावट नहीं महसूस हो रही है। अगर मैं बहुत तेजी से घुमाऊं तो हल्का सा महसूस होगी, लेकिन पानी से थोड़ा कम रुकावट महसूस होगी। इससे पता चलेगा कि यह एक गैस है। ठीक है, अब देखिए क्या है, ठोस को एक और बेस पर हम डिसाइड कर सकते हैं। ठोस जिसका घनत्व अधिक हो, जिसका घनत्व अधिक हो। अब आप घबराएंगे नहीं कि घनत्व अब ये कौन सा शब्द बोल दिए। थोड़ा देर के लिए मान लीजिए कि कोई घनत्व है जिसका अधिक होने के बाद हम डिसाइड करते हैं कि यह ठोस है, और द्रव है जिसका घनत्व घनत्व ठोस से कम होता है, और गैस है जिसका घनत्व, ठीक है ना, जिसका घनत्व द्रव से कम होता है। अब यहां सवाल एक बनता है कि घनत्व क्या है, तो देखिए मैं बता रहा हूं। घनत्व घनत्व मतलब समझ लीजिए मोटा मोटी भीड़ को कहते हैं। भीड़, बहुत ज्यादा भीड़ है इसका मतलब बहुत ज्यादा घनत्व है। बहुत कम भीड़ है यानी लोग एक दूसरे के काफी दूर हैं, इसका मतलब कि भीड़ कम है। मेला में आप गए होंगे, बड़े बड़े मार्केट में गए होंगे, वहां देखें वो काफी भीड़ होता है, लेकिन कुछ ऐसे जगह पर गए होंगे जहां पर भीड़ बहुत कम होता है। अगर बहुत घनी आबादी है तो हम कहेंगे कि यहाँ घनत्व अधिक है, और जहां बहुत कम लोग अर्थात एक दूसरे के दूरी पर हैं, हम कहेंगे कि इसका यहाँ पर इस क्षेत्र में जो लोग खड़े हैं इनका घनत्व कम है, यानी यहाँ की एरिया जो है ना वो कम घनत्व का है। समझ में आ गई बात? यानी कि घनत्व मोटा मोटी भीड़ को ही कहते हैं। अब बात करते हैं कि जो ठोस है, ठोस, तो देखिए ठोस एक पदार्थ है, ठीक है ना। जैसे इसका घनत्व अधिक होता है। तो कोई भी पदार्थ कणों से मिलकर के ही बनते हैं, ठीक है ना, ये पहले ही हमने बता दिया। तो देखिए अब ये कण इसमें मौजूद हैं, ठीक है ना, तो सीधी सी बात है कण मौजूद है तभी तो ये एक पदार्थ का निर्माण किया है। तो जो कण मौजूद है ना, ये कण एक दूसरे के काफी इतना नजदीक होते हैं ना, इतना नजदीक होते हैं ना कि भले ही मैं जूम करके दिखा रहा हूं इतनी नजदीकी, ठीक है ना, फिर भी एक दूसरे के काफी जो है ना नजदीक है, ये आपको दिखाई दे भी रहा होगा, ठीक है ना, इतना नजदीक है, यानी कि इसका घनत्व काफी अधिक है, यानी इसमें कणों की भीड़ बहुत अधिक है। इससे हम कहेंगे कि ये जो कण है ना, इसका घनत्व अधिक है। लेकिन अगर हम द्रव को दिखाना चाहें, द्रव को अगर हम दिखाना चाहें तो हम इस तरीके से दिखा सकते हैं कि जो ठोस में जो कणों की भीड़ दिखाई दे रही है और हम कह रहे हैं कि इसका घनत्व अधिक है इसलिए ये ठोस है, तो हम द्रव को दिखाना चाहें तो इन्हीं कणों को थोड़ा सा डिस्टेंस में रखेंगे, थोड़ा सा डिस्टेंस में रखेंगे और दिखा सकते हैं कि this is an example of liquid. Clear. अब देखिए ये जो कण है ठोस के अंदर और ये जो कण है द्रव के अंदर, एक दूसरे के बीच डिस्टेंस को देखिए, ये कण दूसरे कण से काफी नजदीक है इसलिए ये ठोस है। लेकिन द्रव में देखिए ये कण ये कण के बीच की दूरी थोड़ा ज्यादा है, ठीक है ना, ध्यान से देखिए ये कण और ये कण के बीच के थोड़ा सा और जूम करेंगे तो यहां पर इस तरीके से दिखाई देगा, ठीक है ना, और इसका बिल्कुल नजदीक नजदीक है, जूम कितना भी कर दो, भले ही मैं नहीं कर पा रहा हूं बट देखिए यहां पर ये काफी कण एक दूसरे के नजदीक है इसलिए घनत्व अधिक है, इसलिए यह ठोस है। लेकिन इसके अपेक्षा द्रव पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, इसका कण एक दूसरे से क्या है, थोड़ा सा दूरी पर है, इसका मतलब कि घनत्व घनत्व जो है ना ठोस से कम है। अब बात करते हैं गैस की, ठीक है ना, गैस। अब देखिए गैस की जो बात करें तो इनमें जो कण मौजूद हैं वो देखिए काफी इतना दूरी पर होते हैं, बिल्कुल स्वतंत्र हैं, काफी एक दूसरे के दूरी पर। इसका कण जो है ना एकदम काफी एक दूसरे के दूरी पर है। इसका मतलब कि ठोस और द्रव और गैस ये तीनों का जब आप घनत्व की बात करें तो घनत्व सबसे अधिक ठोस का है, सबसे अधिक ठोस का है, और उससे थोड़ा सा कम घनत्व द्रव का है, जो घनत्व ठोस से कम है। और अगर इसकी घनत्व की बात करें तो ये क्या है, द्रव से कम है, द्रव से कम। और हम ऐसे भी दिखा भी दिए। तो देखा ना आपने, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा इस नाइन्थ क्लास के फर्स्ट लेसन का। अभी भी बहुत कुछ टॉपिक बाकी है जिसे पढ़ना है नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।